Welcome to my channel Sequence Study. आज हम करेंगे classroom assignment six class eleventh. इसका मीनिंग ज़रूर समझना, आपको कोई भी एग्जाम में पैराग्राफ तो कोई भी आ सकता है, मगर आपको आइडिया होना चाहिए कि हमें इस सेंटेंस का क्या मीनिंग है, इस तरह से हमें समझ में आना चाहिए। तो मैं आपको बड़ा शॉर्टकट तरीका समझाऊँगी इंग्लिश में उनकी लाइंस का क्या मीनिंग होता है। कई बार मीनिंग्स ऐसे होते हैं जो आपको नहीं समझ में आते, तो आंसर कैसे लिखोगे ना, क्योंकि अब प्रॉब्लम ये है कि एकदम डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आते हैं, मतलब आपको समझना पड़ता है कि इसका आंसर क्या होगा, है ना। तो देखो, rising gold imports of India. तो पहले तो पैराग्राफ का मीनिंग ही समझ लो। राइजिंग का मतलब बढ़ते हुए, गोल्ड इम्पोर्ट्स, गोल्ड इम्पोर्ट्स मतलब जो हम सोना इम्पोर्ट कर रहे हैं बाहर देशों से, तो हमारा जो सोना इम्पोर्ट हो रहा है हमारे देशों, देश में, उसके ऊपर ये पैराग्राफ है। The two visuals given below show data related to India's gold imports. अब ये दोनों जो है दिखाते हैं कि जो हमारा गोल्ड इम्पोर्ट हो रहा है वो क्या है, which are indication of the nation's craze for the yellow precious gold metal. तो ये जो है हमारा जो हम इसको कितना ज़्यादा हमारा देश जो है क्रेजी है गोल्ड के लिए, हम मतलब कितने हमारे जो घर के जितने भी लोग होते हैं, हाँ, इंडियंस जो होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा क्या है सोने से प्यार है, बहुत ज़्यादा वो मतलब इसको खरीदना चाहते हैं, अपने घर में रखना चाहते हैं। तो rising yellow fever, rising yellow fever का मतलब वही येलो क्या है, गोल्ड येलो है, उसका बुखार है लोगों को मतलब खरीदने का, उसको खरीदने के चक्कर में इम्पोर्ट ज़्यादा हो रहा है। तो द देखो सबसे ज़्यादा एक जो है कब हुआ था, 2011 में सबसे ज़्यादा इम्पोर्ट हुआ था। The insatiable, the insatiable hunger for gold has resulted in India's gold imports constituting a massive 12.50% of its total imports in 2012 to 13, which is a whopping dollar इतने मिलियन डॉलर्स। मतलब हमने इतना ज़बरदस्त इम्पोर्ट करा है कि कितना, अ, 2012-13 में dollar sixty one thousand four hundred nine million dollars का इम्पोर्ट किया हमने गोल्ड का। तो सबसे ज़्यादा मतलब ये दिखा रहा है कि वो कितना जो पूरे वर्ल्ड का कितना था, 12.50%। In 2012 the total gold production the world stood at इतने। अब जो 2012 में जो है गोल्ड के प्रोडक्शन जो हुई पूरी हुई पूरे वर्ल्ड में वो थी 4130 tons and India imported 26.12% of that. और इसका 26.12% हमने गोल्ड खुद हमने ही इसी हमारे देश ने ही खरीद लिया। तो हमने जो है कितना खरीदा, 1/4 of the world's total gold production. तो 1/4 हिस्सा जो है हमने गोल्ड प्रोडक्शन का वर्ल्ड का वो हमने ही खरीद लिया हमारे देश ने। A country's export must be more than its import to maintain a favorable balance and grow the per capita income of the country. तो ये नॉर्मल सी बात है कि किसी भी देश का जो है एक्सपोर्ट कम हो, एक्सपोर्ट ज़्यादा होना चाहिए और इम्पोर्ट कम होना चाहिए। फॉरेन नहीं तो इम्पोर्ट से क्या होता है, इम्पोर्ट करेंगे तो हमारा जो है अपना पैसा जाएगा, तो हमारे अपने पैसे ही कम होगा। और अगर हम एक्स वो इम्पोर्ट करेंगे तो हम जब इम्पोर्ट करते हैं तो हमारे देश से पैसा जाता है, एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारा जो है अपने देश में पैसा आता है, बाहर की करेंसी आती है तो फॉरेन करेंसी हमारी बढ़ती है। तो क्या होता है, जिसको इसकी वजह से जो हमारा एक्सपोर्ट होना चाहिए वो ज़्यादा होना चाहिए, इम्पोर्ट कम होना चाहिए, जिससे कि फेवरेबल बैलेंस बना रहे grow per capita income of the country में। As of December 2012, we have a current account deficit of 6.7% and experts, analysts and the RBI says that we can sustain only with a maximum consistent deficit of up to 2.5%. तो वो कह रहे हैं कि जिसकी वजह से जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट हो गया, जो डेफिसिट का ना कमी आई, जो हमारे करंट अकाउंट के अंदर डेफिसिट हुआ है, वो कितने का डिफरेंस आ गया, 6.7% का आ गया। पर हम जो है सर 2.5% ही को अगर हम मेंटेन करें तो सर 2.5% ही होना चाहिए deficit. To counter this the RBI has implemented eighty two, eighty ratio twenty system. तो इसके लिए उन्होंने एक सिस्टम बनाया जो है हमारा eighty ratio twenty system, where an eighty percent of the imports would be used to satisfy domestic demand, जिसमें कि जो गोल्ड हम इंपोर्ट कर रहे हैं उसका 80% जो है हम सर जो मतलब डोमेस्टिक डिमांड जो है हमारी उसको फुलफिल करने के लिए करें, और जो 20% है would have to be re exported after value additions by turning gold bricks into jewellery. तो जैसे ब्रिक्स के अंदर गोल्ड आता है हमारे देश के अंदर, हम उसको क्या करें, कन्वर्ट कर दें ज्वेलरी के अंदर, और फिर दोबारा से उसको, उसको क्या करते हैं, फिर एक्सपोर्ट कर दें। 20% को हम क्या कर दें, ज्वेलरी बना के गोल्ड की उसको एक्सपोर्ट कर दें। तो ये है एटी रेशियो ट्वेंटी वाला। In 2011 to 12 around 56% of the of all the gold that was being imported came through banks who sold it to the public in the form of coins. अब देखो जितना भी गोल्ड इंपोर्ट हो रहा था वो बैंकों में भेजा जा रहा था और बैंकों से लोग जो हैं उसको, अ, सोने के सिक्के में के फॉर्म में खरीद रहे थे। In 2013 the finance ministry banned banks from selling gold coins. अब क्या कर दिया गया, बैंक्स को बैन कर दिया गया कि नहीं तुम गोल्ड कॉइन्स नहीं बेचोगे, in an effort to control the expanding current account deficit. क्योंकि देखो क्या हो रहा है, जो करंट अकाउंट डेफिसिट होने लगा, सी ए टी, मतलब कि तुम्हारा जो है अकाउंट से पैसा कम होने की वजह, अकाउंट से पैसा कम हो रहा है क्या, और किसमें बढ़ रहा है, लोग क्या खरीद रहे हैं, गोल्ड खरीद रहे हैं, तो अकाउंट से पैसा अपने आप ही कम हो रहा है। The government is also raising its import duty to combat the rising import rates of gold. Between January 2012 and 2013, the import duty has been raised 5 times from 1% to 10%. तो कह रहे हैं इस चक्कर में जो है इम्पोर्ट ड्यूटी को भी बढ़ाया गया, 5 टाइम्स से 5 टाइम्स हो गई, 1% से लेकर 10% के बीच में। The government is also raising its import duty. तो इस चक्कर में इम्पोर्ट ड्यूटी को बढ़ाया गया। टू कम्बैट का मतलब ये होता है अगर हमें किसी जंग जैसे लड़ाई होती है ना उसको जीतने के लिए कि इम्पोर्ट्स क्या हो चुके हैं हमारे कम हो चुके हैं। This move has been mimicked by Sri Lanka as well in an attempt to curb gold smuggling. वैसे मिमिक का मतलब होता है ना मिमिक्री करना, नकल करना, ये हम किसी के मजाक उड़ाने के लिए करते हैं या वैसे, पर इसमें मिमिक का मतलब क्या है, हम कॉपी, श्रीलंका ने भी हमारी कॉपी करी इस बात की, in an attempt to curb gold smuggling, जिससे कि गोल्ड स्मगलिंग उनके देश में भी क्या हो सके, कम हो सके।
Among India's three primary imports, हम तीन चीज़ों का प्राइमरी इंपोर्ट करते हैं। प्राइमरी मतलब मेन क्या है? Crude oil, cooking oil and gold का, तीन चीज़ों को हम इंपोर्ट करते हैं। और the first two are vital necessities. अब देखो क्रूड ऑयल भी चाहिए, कुकिंग ऑयल भी चाहिए, तो क्या है हमारी नेसेसिटीज़ उसमें आती हैं। देन और गोल्ड तो कोई ऐसी नेसेसिटी नहीं है ना। There are small things a government can do to decrease the damage dealt by the massive amounts of gold being imported. तो देखो कुछ गवर्नमेंट कर सकती है कि जो इतना हमारा नुकसान होता है गोल्ड इंपोर्ट करके, कुछ चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं गवर्नमेंट हमारी। क्या? Number one, one of these is to reduce the amount of non essential imports. Non essential जिनकी मतलब इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है उनकी उनको क्या, उनके इम्पोर्ट्स को कम करा जाए। क्या क्या चीज़ें वो? How much we import is mention in the bracket. क्या क्या इम्पोर्ट करते हैं हम ज़्यादा? स्पेक्टिकल्स, चश्मे जो इतने करोड़ के होते हैं, डॉल्स करते हैं, कॉस्मेटिक्स करते हैं, एसेट्रा। तो ये सब चीज़ें हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। Educating the unemployed masses in the production of these items can massively reduce dependency on importing them. अगर हम खुद ही अपने देश में इन चीज़ों को प्रोड्यूस करना शुरू कर दें तो इम्पोर्ट हमारा इन चीज़ों का क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इम्पोर्ट कम होगा तो हमें क्या होगा, हमारा एक्सपोर्ट की जो होगा वो बढ़ जाएगा। और जो है हमारे अपने देश में प्रोडक्शन होगी तो हमारे जो है अपनी ये जो हम मेंटेन करना चाहते हैं उसको हम मेंटेन कर लेंगे। Tilting the international trade scales in our favour while consequently creating employment and may even help boost exports. इससे एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे और साथ में जो है हमारा जो है एम्प्लॉयमेंट भी हमारे देश के लोगों को मिलेगी। So let's start with the question answers. आपको मैंने पैराग्राफ समझा दिया है। Any problem you can ask me in the comment box, and please if you are new to my channel then don't forget to subscribe to my channel and like and share my videos. So let's start with the question answers. Choose the correct option that correctly shows India's share of import. तो देखो वन फोर्थ बताया था उस टाइम, तो वन फोर्थ हमारा हिस्सा ये होता है, ये, ये क्या होता है, आधा हो जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं। तो ये हो गया हमारा option third. Next, what is objective of RBI eighty ratio twenty scheme. तो क्या है आरबीआई की वो RBI eighty ratio twenty scheme object was to reduce the current account deficit of 6.7% as according to RBI we can sustain only with a maximum consistent deficit of up to 2.5%. Next है the rise in the gold imports. उन्होंने कहा ना फाइव टाइम्स हो गया या फाइव फोल्ड्स कह सकते हैं। Banks are disallowed to sell gold coins, क्यों? क्योंकि देखो check the rising CAD. Next है हाँ करंट अकाउंट डेफिसिट है, सीएडी क्या है, करंट अकाउंट डेफिसिट है। अब इसके अंदर देखो नॉट गिवन है, if there is no there is no information on this. आगे तो उन्होंने कुछ बताया नहीं कि साउथ अफ्रीका की मतलब उन्होंने वो श्रीलंका में मतलब क्या हुआ आगे, उसका कुछ नहीं है, तो ये आएगा हमारा अकॉर्डिंग वर्ड। अनदर वर्ड है कॉपीड है, यहाँ पे मिमिक्री का मतलब कॉपीड। उसके बाद आता है एक्सेप्ट में इन्होंने इसके बारे में नहीं है, प्रोएक्टिव चेक ऑन contraband gold. Next है insufficient and not enough effective data and and not effective enough. ये कैसे पता चलेगा ना आपको आंसर कैसे, हम देखो मैं देखती हूँ इसमें से, देखो यहाँ आपको मिल जाएगी line, but it may not be enough in a bid to control imports. Imports को कंट्रोल करने में देखो आगे लाइन अपने आप लिख देते हैं वो, but it may not be enough. Enough का मतलब इतना इनफ नहीं है गवर्नमेंट की पॉलिसी। सो आपके इसलिए जो आएगा आंसर वो कौन सा हो जाएगा, insufficient and not in effective enough. आगे है अगला, reduce the amount of non essential imports like spectacles, dolls, cosmetics, etc., educating the unemployed masses in the production of these items. If the unemployed youth is engaged in production of these items, then the imports will be reduced and benefit the government. अगला जो है इसका ऑप्शन आएगा हमारा सी वाला, इंडियाज गोल्ड। आप पहले खुद करके देखना और उसको सॉल्व करने के बाद आंसर्स देख के फिर मेरे आंसर्स के साथ चेक किया करो, इससे आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी अनसीन टू सॉल्व करने की। नेक्स्ट देखो, और तो नहीं है। Thank you, thank you for watching my video. Any problem ask me in the comment box, I am always ready to help you out.